पार्वर्ति नंदन देवों के देव स्री गनेश जी को सीस जुका कर प्रणाम करें फिर अपनी आयू अपनी मनुकामना अर्थ सिद्धी के लिए उन भक्त निवास का प्रत्नित्य प्रति अस्मरन करें प्रतमम वक्र तुन्डम चो एकदंतम तुतियकम तृतियम कृष्ण पिंगाक्छं गजवक्तम चतुर्थकम लंबोदरम पंचम चो सस्टम विकट मेवचो सप्तम बिगन राजंचो धुम्रवर्न तथास्टकम इन बारह नाम का जो पुरुस या फिर इस्तरी दोपहर, साम या तीनों बेला पाठ करता है हे प्रभु उसे किसी प्रकार के बिंगन का भे नहीं रहता इस प्रकार का स्मरन हर प्रकार की सिद्धियों को देने वाला है इसके पाट से बिद्यार्थी बिद्या, धन की इक्षा रखने वाले धन, पुत्र की कामना रखने वाला पुत्र और मुक्ती की कामना रखने वाला मोक्ष गती प्राप्त कर लेता है इस गनपती स्त्रोत का जब करें तो छह मास में एक्षित फल की प्राप्ती होती है एक बर्स में पुर्ण सिध्धी प्राप्त हो जाती है और इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है जो बैक्ती इसे लिख कर आठ ब्रहमनों को समर्प्रत करता है गनेश जी की किरपा से उसे हर प्रकार की बिद्या प्राप्त हो जाती है इस प्रकार स्री नारत पुरान के अंतरगत संश्ट नासक गनेश सित्रोथ संपूर्ण होता है हर हर महादेप धरनिवाद धिन्यों संप। धिन्यों संतरगत स संप। झालिवाद कर दों दो धिन्यों संय फिन्यों साथ